अपना अपनों का धान रख रहोंगे देखो या कॉमेट किये कि जो राउंड थी की जो डीटेल से वह आप लोगों की हैं तो वह मैं यहां पर क्लियर करता हुआ चरूँगा ताकि आप लोगों को इसमें प्रॉब्लम ना हो अगर आप जुड़ना चाहते हैं इंडिविजुल कांसलिंग के लिए तो उसके लिए भी आप हमसे जुड़ सकते हैं बहुत नॉमेनल से उसके मैंने चार्ज दे सके हैं क्योंकि अभी भी आपके पास एडिटिंग का ऑप्शन बचा है और यह फाइनल एडिटिंग का ऑप् कर लोंगा तो लेफ्ट में चीजने थोड़ा सा देखते हुए चलना ठीक है अब आप यहां पर दिया हुआ है अगर आप कोई दिख रहा होगा तो राउंड थी का अगर आप यहां पर देखने प्र थोड़ा कोशिश करोगे कि तो राउंड थ्री में नहीं साफ साफ है suppose आपको कोई सीट लॉट हुई और आपको वो सीट अभी नहीं चाहिए तो यही लास्ट मौका है ठीक है भाई यही एक लास्ट चांस है इसके बाद आपको आपको आप्शन नहीं मिलेगा कि आप अपनी सीट को आपिस से विड्रॉ कर सकें या अपना पैसा डिफंड कर सक तो दिखो अब इसके बाद जो दूसरी डेट है चार से च्छे तारीक तक चार से च्छे तारीक तक मतलब आज आपका लास्ट डेट है कैंसलेशन का और 4 तो 6 आपको प्रिफरेंस में एडिटिंग का आप्शन दिख जाएगा अगर दिखो आपको अभी भी अच्छा कॉल के लिए भी अगर आप प्लान कर रहे हैं अभी भी अगर आपकी रैंक आपको दिख रहा है कि अभी आप प्लान डिसिजन आपको लेना पड़ेगा अगर आपको दिख रहा है कि कुछ होता हुआ नहीं बन रहा है मतलब रैंक काफी जादा है और अप पॉसिबिल्टी कम आपको लग रही हैं तो management quota के लिए आपको यहां पे साशुत का number दिख रहा होगा आप उनसे contact कर सकते हैं coordinate कर सकते हैं समझ सकते हैं कि किस तरीके से management quota में admission होते हैं क्या fees रहेगी क्या सारी चीज़ें हैं वह आप उनसे discuss कर लीजिए और discussion के बाद जो भी आपको बैतर लगे वैसा आप decision लें बहुत सारे admission last year साशुत ने करवाए थे तो मैं काफी बनकर नाम recommend भी करता हूं क्योंकि जितने भी parent को मैंने refer किया देया totally satisfied और उनको college allotment और उस सारी चीज़ों का बहुत अच्छे से ध्यान रखा एवन होस्टल तक और बाकी सारी चीज़ों का भी वह लोग आप लोगों के लिए manage कर देते हैं थोड़ा सा नीचा जाता हूं ठीक है और उसके नीचे अगर आप देखोगे तो reporting to the college only accept and freeze candidate along with the printout तो यह कोई बड़ी बात नहीं है जिसको college मिल जाएगा college को report करना 14 September तक अब एक बड़ी चीज़ यहां पर आ रही है कि exclusive round को यहां पर के लेकर बातें काफी जादा parents कह रहे हैं या बहुत सारे counselors भी कह रहे हैं कि exclusive round की क्या possibility यहां पर बन सकती है तो देखो exclusive round की possibility अभी इस पर discussion करना बहुत जादा जल्दी हो जाएगा क्योंकि एक बार seat matrix हमको देखनी पड़ेगी, seat matrix समझनी पड़ेगी, seat matrix आने वाले टाइम पर कितनी seats back end है और किस तरीके से हैं तो अगर बहुत जादा seats खाली रह जाती है तभी college exclusive round कराता है जनरली क्या होता है कि अभी जो counseling है अगर आप देखोगे तो यह सबसे आखरी किसी college की counseling चल रही है तो जनरली यहाँ पर seat बच्चे सोचते हैं कि ले ही ले किसी ना किसी तरीके से लेकिन फिर भी अगर seat खाली रह जाती है तो definitely exclusive round होगा होते हैं comment के में exclusive round one two two round तक भी होते हैं तो उसको लेकर भी हम लोग आने वाले time पर वीडियो बनाएंगे that's all from my side guys my name is karam stay tuned stay safe stay blessed bye bye जाहिंजा भारत and as always God bless you all